राज़काल का विवासन पर सदन में CM का समगोधन विपक्ष के सवालों का दिया जबाब गरवड़ी बताने की विपक्ष की अपिए बजाने परसेट में नेता प्रतिपक्ष ने CM पर साधा निशाना कोरोना काल के दौरान गायव रहे CM किसाना अंदोलन पर भी नहीं दी प्रतिक्रिया विधान परशद में बुचा अटल पत का मामला बीजे पीमेंसी नवल किसोर यादो ने लोगों की समस्या को गिनाया विधान परशद में उठाये गए सवाल पर जनता की दिखी गिनी अर जाने परतन में जाप अध्यक्ष पप्पो यादो ने किया प्रेस कॉंफेंस सरकार पर बोला हमला शराब बंदी पर सीम से मांगा इस्तिफा और जारकर में बिचॉल ये लगा रहे है सरकारी ओजना में पलीता मिर्तकों के नाम पर आवास अवंटित कर उठा रहे है पैसा सीम के पास पहुंचा मामला नमश्कार आप देख रहे हैं डी टीवी भारत आपके साथ महूशर मिला जोहान तो बात अब खबरों की करेंगे और बढ़ेंगे आगे बिहार विधान सभा के बजट शत्र के तीसरे दिन राज्य पाल के अविभाषन पर चर्चा के दौरान सीम नितेश कुमार ने विपक्ष के सवालों का जवाब दिया इस दौरान सीम नितेश कुमार ने विपक्ष के अपील करते हुए कहा कि अगर कभी भी गड़बडी देखे तो खुद सुचित करे और इसके लिए सरकार बेहतर कदम उठाएगी इसके साथ इसीम निटेश कुमार में सरकार की विकास कारियों और उपलब्धियों को भी विपक्ष के सामने सदन में रखा अगर कार करने का मुखा मिला है तो बजट का कार था 13,885 करोड और अब बढ़ते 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 अब हो गया दो लाग 18,000 करोड का तो हम लोग तो करी गया है अब जो हालत है आप समझ लिजिए और एक चीज़ और बता देते हैं दो हजार चार पांच का आकड़ा जान लिजिए आकड़े कहां से मिलते हमको नहीं मालूम है जो सही आकड़े हैं उसको जान लिजिए दो हजार चार पांच में वर्तमान मुल्यों पर प्रती व्यक्ति आये आज के मुल्य पर प्रती व्यक्ति आये थी 7,914 रूप यही था पहले और आज हो गया है 2019-2020 में बढ़ करके अब प्रती व्यक्ति आये हो गया है 50,735 अब आप कहिए का कुछ वो ही नहीं रहा अरे भाई ते इतना तो बढ़ रहा और इसके बाद जान लिजिए कि बिहार में ये जो है cost of living दूसरे किसी राज़ी की तुल्डा में cost of living यहां कम खर्च में काम होता है भोजन का और अन्य चीजों के लिए जो खर्च होता है दूसरी जगों पर कम पैसे एक में खर्च में यहां पर लोगों का काम होता है ये cost of living के मामले में ज़रा जान लिजिए सब को जानना चाहिए बिहार की एक खासियत है हम अभी यहां पहुँचे हैं तब भी आप समझ लिजिए कोई भूख से अब नहीं मर रहा कोई ऐसी स्थिती नहीं है जाकर के देख लिजिए गाउं एक एक गाउं में कभी हम लोग पहले घूंगते थे अपने छेत्र में और एक साथ अगर पचास सो आदमी थे तो कहीं कोई गाउं की स्थिती रहती थे कि लोगों को एक जगा खिला सके और आज समझ लिजिए जो वरकर है जो काम करता हम मज़़ूर है आज उनकी भी स्थिती ऐसी हो गई है कि उनके अगर पांच दस आदमी पहुंच जाता है तो सब को भोजन करा देते हैं ये इस्थिती है पर इस्थिती में तो इन समझ भी बिहार विदान सबाब में आज नेता प्रतिपक्षते जस्वी आदम ने नितीश कुमार पर जम कर निशानस साधा नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि देश में किसान परिशान है आंदोलन कर रहे हैं लेकिन बिहार के मुखमंतरी को कोई फर्क नहीं पड़ता इस पर उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी यहां तक की कोरोनकाल में भी जहां हर राज्य के सीम अपनी जुनता को लेकर तत पर थे तो बिहार के मुखमंतरी ने अपने अवास के बाहर भी निकलना जरूरी नहीं समझा इसके साथ साथ शराब बंदी कानूनों को लेकर की मिसाफत तोर पर उन्होंने अपराज को लेकर बढ़ावा करने की बात की नितीज सरकार फेल साबित हो रही है ऐसाथ तेजस्वी यादों ने कहा बिल्कुल जहरीली शराब पीने से कई लोगों की बिहार में मौत होड़ी है और सारे आरूपों को लेकरते जस्वी यादों ने आज सीम नुतीश को घेरा हम लोग ये चाहते थे विपक्ष के लोग भी चाहते थे कि जो बजट सत्र है हाला कि महामारी में ये दूसरा बजट सत्र है पहला बजट सत्र जो हुआ था वो एक दिन का हुआ था लेकिन जब चुनाओं हो सकते थे जब चुनाओं प्रचार हो सकता था तो एक महत्पून जो सत्र है जो बजट सत्र है जो बिहार के भविश को तै करता है वो परामपरागत तरीके से लंबा चलना चाहिए हम आशन को धन्यवाद देते हैं कि ये बजट सत्र जो है वो परामपरागत तरीके से चल रहा है जहां महत्पून सवाल आ रहे हैं क्राइम की अगर जहां तक हम लोग बात करें महुदे तो क्राइम को अपरादियों के भरों से छोड़ दिया गया है सर्डक्शन दिया जा रहा है महुदे करप्शन की बात करें तो भरस्टचारियों का हाथों दे दिया गया है लगबग नितीजी के राज में इन 15 सालों के शाशन में 75 घोटाले ऐसे हुए हैं मौदे इसमें बिहार का अर्बो खर्बो रुपया जो है वो लुटा लिया कॉमनिलिजम की बात की जाए सरकार में कौन से विचार धारा के लोगों को नितीश कुमाजी ने बैठा दिया है इस पे हमको बोलना नहीं आप सब लोग जान रहे हैं कोई धांग से अगर परिक्षा नहीं करा पा रही है रिजल्ट में फिर धांद लियोगा सनी लियोजी टॉप कर जाती है तो बिलकुल आज सदन में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी जादो भी खुब उग्र दिखे और उन्होंने सरकार को घीरा लेकिन इस बीच बिहार विधान सभा में आज प्रश्णोतल कार के दोरान विपक्षो के सवालों का सिक्षा मंतरी विजय कुमार चौधरी ने जवाब दिया इस दोरान सदन में सिक्षा विवस्था को दुरुस्त करने के साथी सिक्षा के नियोजन का मामला भी सदन में उठा जिसका जवाब देते हुए सिक्षा मंतरी ने सरकार की तरफ से उठाये जा रहे कदमों की भी जानकारी दी तो आपको पता दू कि शिक्षा मंत्री ने आज कई सारे सवालों के जवाब दिया इस दौरान सदन में जिस तरीके से पेपर लीक का मामला था उस पर भी जवाब दिया लेकिन इसके साथ साथ जिस तरीके से हालात हैं उसके उपर भी चर्चा की सरमिला बिल्कुल नेताप्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने आज विधान सभा में सिक्षा मंत्री को भी गेरा और सिक्षा को लेकर कई सवाल उठाए सबसे पहले तो मैट्रिक परिक्षा में हो रही धांधली पर आरोप लगाया और कहा कि इस तरह से क्या मैट्रिक की परिक्षा बिहार में हो पाएगी क्या इस तरह से छात्र सफल हो पाएंगे क्या इस तरह से परहाई जो सिक्षा की विवस्ता है वो बिहार में चलेगी बिल्कुल इसके साथ साथ अगर बात नियोजीत सिक्षकों की करिशा मिला तो जिस तरीके से सिक्षकों के इतने दीनों से जो बेतनमान रूके हुए उसको लेकर के भी आज सदन में सवाल जबाब हुआ जिसका सिक्षा मंत्री को जबाब देना पड़ा वही बात अगर आगे करें तो सदन शुरू होने से पहले संसदिय कार्यमंत्री शरवन कुमार ने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर हमला बोला उन्होंने तेजस्वी यादव के द्वारा मुखी मंत्री पर लगाए गए आरोप पर तंज कस्ते हुए कहा कि अभी प्रतिपक्ष के नेता को बहुत कुछ सीखने की जरूरत है उन्होंने कहा कि किसी भी बात को अमर्यादित और मर्यादिय में रहकर ही बात करनी चाहिए ना कि अमर्यादित धंग से विरोध करना या किसी भी हाल में उचित नहीं है उनका आरोप निराधार है बेबुनियाद है उनका आरोप मर्यादा को तार-तार करने वाला है और जो जनपर्तित में मर्यादा का पालन नहीं करता है मर्यादा को तार-तार करता है संसदिये लोगतंत्र में उनके लिए कोई सम्मान किसी की परतीत नहीं है मैं समझता हूँ वैसे लोग को थड़ा और संसदिये लोगतंत्र की रक्षा के लिए संविधान की रक्षा के लिए थड़ा और काम करना चाहिए बिलकुल सीखने की जरूथ है, जो ब्यक्ति किसी मर्यादा को तार तार कर रहा हूं του ग्रजने की जरुथ हैं जनने के जरुए कि उरत्रेंड की आधर कर दो है , अगर किसी व्यक्ति को मर्यादा का पालन करने की आदत नहीं है जानकारी करनी चाहिए बिहार विधान मंडल के बजट सत्र के तीसरे दिन सत्र की कारेवाई के पहले ही आरजेडी ने अपने मनसूबे को जग जाहिर कर दिया किसानों के समर्थन में आरजेडी के विधायक ने हाथों में प्ले कार लेकर सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की राजत पहले भी किसान के साथ है और आज भी किसानों के साथ है इस देश का अंग डाता किसान है और किसान पूरे देश में अंदोलित है किसानों पर जूटी मुकादमा की जा रही है उनकी जो मांग है उसको पूरा नहीं किया जा रहा है ये सरकार जो लोग भी सरकार के खिलाप में सरकार के कमियों को दर्साता है चाहे वो नेता हो या पत्रकार हो सब पर लाठी चार्ज किया जा रहा है फोटोग्रापरों पर लाठी चार्ज घसीट कर मारा जा रहा है जो सरकार लोगतंतर पर विश्वास नहीं करती है उस सरकार को एक मिनट भी सरकार में बने रहने का कोई अधिकार नहीं है इसलिए आज किसानों के मांगों को लेकर जो अंदाता किसान है हम आज प्रोटेस्ट कर रहे हैं ति किसानों के मांगों पोड़ी होनी चाहिए जब सरीर का रीड ही नहीं रहेगा देश का रीड किसान है और किसान का रीड जब तूट जाएगा तो देश अपने आप खतम हो जाएगा इसलिए ये सरकार में लोगतंद खत्रे में है और चारों अस्तम हम लोग का हील चुका है इसलिए एक बार फीर आजादी की लड़ाई हमें हमाम को आपको लरना पड़ेगा तो बिल्कुल बजट शत्र के दोरान सदन चल रहा है इसमें विधान परिशद और विधान सभा दोनों चल रहा है लेकिन विधान सभा में जिस तरीके से इस्तिती दिखी अंदर में भी हल चल था तो बाहर भी दिखा और भाई बिरंदर ने जिस तरीके से अंदाताओं के समत्तर में अपने बाते कहीं वो कहीं न कहीं बिपक्ष को मजबूत करता है और सरकार को कमजूर करने की कोशिश कर रहा है लेकिन इसी बीट जहां एक तरफ बिधान सभा चल रहा था दूसरी तरफ बिधान परिशद भी चल रहा है बिधान परिशद के वज़शत्र के तीसरे दीन बिधान परिशद में पटना के नौ निर्मित अटल पथ से होने वाली समस्या सदन में गुजी इस दौरान बीजे पीमल सी नौ किसोर यादो और दिलिप जहस्वाल ने प्रश्ट निकाल के दौरान सवाल उठाया जिसके बाद बिहार सरकार के पत निर्मान मंत्री नितिन नवीन ने जवाब देते हुए कहा कि अंडर पास को लेकर बाची चल रही है तकनीकी जनकारी ली जा रही है और जल्द ही लोगों को इसकी सुवीधा भी दे दी जाएगी तो बिल्कुल आपको बता दू कि आज खुद पत निर्मान मंत्री और उसके साथ साथ बीजेपी के एमेलसी के बीच तकरार दिखी और उन्होंने जिस तरीके से वहाँ के स्थितियों को लेखा उसके बाद सवाल जबाब का दौर चला और प्रश्मकाल के दौरान मंत्री ने अस्वासन दिया है कि जल्द ही वहाँ के स्थितियों को ठिक कर लिया जाएगा जाब सुप्रीमों पपू यादों ने राजधानी पटनमे प्रेस कॉन्फेंस कर सरकार को जम कर घेरा पपू यादों ने नितिस सरकार को अंध्यों और बहरे की सरकार बताया शराब बंदी को लेकर जाब सुप्रीमों ने कहा कि अधिकारियों और नेताओं की मिली भगत से पूरी बिहार में शराब की बिक्री हो रही है तो वही शराब बिक्री के कारण बिहार में अपराथ चरम पर है और इसी के साथ पपू यादों ने ये भी कहा कि सभी नेताओं की भी जाच होनी चाहिए सभी शराब पीते हैं शराब बंदी के फेल होने पर सी एम से उन्होंने स्तीफे की भी मांगी क्या आपने वो दोनों बैपारी के आधार पर बिहार में किसी को चिनित किया अफायर लौज की विहार में किसी की आधार पर जब 200-400 गारी डेली आती थी तो उनके पैसे भी सीज होने चाहिए थी अपने किया उनके एकॉंट का डिकलियर किया उनके आने के बाद बिहार में किनकिन को सामगरी मिलता था क्या उसको अफायर दर्ज भी बिहार का सराव चाहे मजपरपुर में साथ लोग मरे दो लोग को गैब कर दी गई गुपाल गन में मरे इसके पहले सासाराम में मरे लगातार आपको आस्तर लगेगा कि बिहार का जो सराव का बिजनेस है उसमें सत्ता पक्ष और भीपक्ष के MLA, MP, मंत्री, संत्री परमुख नेताओं की का गोदाम उसकी पैसे और उसकी पूरी इधर राज़धानी पत्ना में राज़त कार्याले में गर्से महराज की जैनती समारोह मनाये गया और इस मौके पर आज़एडी के प्रदेश अद्यक्ष जगदानां सिंग ने गाज़से महराज की तस्वीर पर मालयारपन करूने शद्धानजली दी इस मौके पर राज़त की राज़त्री महासचीव श्याम रज़क भी मौजूद रहे तो दूसरी तरफ हम प्रमुक जीतन रामाजी ने भी प्रदेश का रयाले में संद्गार्गे महराज के तस्वीर पर मालयारपन करूने शद्धानजली अर्पित की इस दौरान जीतन रामाजी ने कहा कि संद्गार्गे महराज ने शिक्षा और सफाई को लेका जो संदेश दिया उसे हमें प्रिरिणा मिलती है और इसे अपने व्यक्तित हुगा और अपने जीवन में धारन करने की जरूरत है तो बिलकुल आज पतना में डी टीवी भारत के ख़बर का असर हुआ है यह खबर दिखाया जाने के बाद मामले में पुलिस ने कारवाई करते हुए आरोपियों की गिरफतारी की इसर मिला बिलकुल हमने आपको पहले ही दिखाया था एक दिन पहले यानि हमने सोमवार को आपको दिखाया था कि किस तरह गया में स्कूली छात्रा के साथ शेर खानी का वीडियो वाइरल हुआ था जिसके बाद डी टीवी भारत ने इस ख़बर को प्रमुकता से दिखाया था अब निर्भय इसके बाद फटेपूर पोलिस ने तीन आरोपियो को गिरफतार कर लिया तो यह खबर बड़ी कही जा सकती है शरमिला जिस तरह से वीडियो वाइरल हुआ था और डी टीवी भारत ने इस खबर को प्रमुकता से दिखाया थी कि कैसे मन चले जो थे वो युवती के साथ शिर्खानी कर रहते और इसे सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया था और इस खबर के बाद अब पुलिस ने इसे संग्यान में ले लिया है तो उसमें जो पीडिता है उनको में उनने आइडेंटिपाई किया इनको में आविदन दिया थायर दी जिन लोग द्वाराबत्रे में जिकी गए उसमें उम्लोग थे अल्टरफ कारवई करते हुए तील लोगों की अर्स्टिंग करी है उसमें जुतीग दो लट्किया थी एक साथ दो लट्किया एक साथ नहीं थी तिन रहके थे एक ऑटो उच्पने के एक जिसमें और एक ऑटो था जूम रिकवर किया गया है उसमें तीन रहके थे एक छोटल कुमार, एक रोहिद गो स्वामी और एक श्रामन कुमार यह तिनों की गिरफतारी को यह 24 गंटेंगे अंगा बाथी डोनों बाद इसमागरी के एक दुकान में फाइरिंग की गई जिसके बाद इस फाइरिंग में एक स्टाफ घाल हो गया जिसको लेकर आज वैवसाई स्रंग ने सिटी डियस पी अमिच शरन से मिलकर वैवसाईों की सुरक्षा की गुहार लगाई तो बिलकुल आपको बता दू कि पटना सीटी में डरे हुए अपर जिस तरीके से वैवसाई है वो डरे हुए है और उन्होंने कहा कि मीना बाजार इलाके में असमाजिक तत्तों के द्वारा जमावडा लगा रहता है जिसके कारण असमाजिक तत्तों द्वारा बेवसाईक बर्ग को मिसाना बना जाता है सर्वीरा वहाँ के स्थिट्यों को लेकर देखा जाए तो जिस तरीके से वहाँ के हालात है उसके बाद क्या कुछ हुआ बिल्कुल ये वेवसाई भी आम नहीं थे ये बीजेपी के मंडल अध्यक्ष थे और इनके दुकान पर फाइरिंग की गई थी हाला कि उस दौरान वो मौजूद नहीं थे और इस दौरान एक करमी को गोली लग गई थी अब भै बना हुआ है और वो लोग ये स्वाई तत्व को द्वारा ये मंडी में भै दिखाना चाते हैं इस भै को देखते हैं हम लोग अपने बड़ी प्रकाड़ी से मिले है जो उन्होंगा स्वासन दिया है कि ठीक है कल बठा करके हम आपको मौनली को स्वच्छा कवस्ता अब राधी कभी तक पहचान हो पाई है क्या लग रहा है कि अब इस तरह जो सर्याम घटना हुई है बेवसाई बर्ग में काफी डर और भाय समय यहीं है और अब खबर बकसर की जहाँ पुलिस अदिक्षक का राले में पुलिस और पब्लिक समवात का आयोजिन किया गया ज अधिकारी मौझूद रहे इस समवाद में पुलिस को जनता के द्वारा अच्छा विभार करने तता जनता द्वारा पुलिस को सयोग करने की बात कई गई वही स्काजकरा में पुलिस द्वारा एक एप लॉंच किया गया इस एप के बारे में बताते हुए पुलिस अधिक्षक ने कहा कि आप अपने सिकायतों को थाने में जाते हुए नहीं बलकि घर बैठे ही सिकायतों को आप दर्ज करा सकते हैं बिल्कुल और उसकी अवस्ता की जांच भी आप करा सकते हैं कि वो उसकी जांच है वो कहां तक पहुंची और इस समवाद में जनता ने अपनी समस्याव को भी आधिकारियों के सामने रखा तो आप में आप को डाउन्ड़ तरके वो काम मने जो आने की ओ सकता नहीं है घर बैठे वो काम ऑनलाइन कर सकते हैं इधर बिहार में सरकार भले ही स्वास्तेवा को दुरुस्त करने के लाख कोशिश करें लेकिन आलाधिकारियों के लचर रवये के कारण हालात सुधरने का नाम नहीं ले रहा है ताजा मामला जुम्रावन मंडल अस्पताल का है जहां हमारी टीम ने दोड़ा किया तो पाया कि कई विभागों में दो पहर तक ताला लटका है या फिर जो खुला हुआ है वहां डॉक्टर सहाब नादारद है वही जहां एक तरफ स्वास्त विभाग कोरोना के बचाव को लेकर एडवाईरी जारी कर लोगों को सचेत कर रही है तो दूसरी तरफ अस्पताल के करमचारी ही मास तथा सोशल डिस्टेंसिंग जैसे नीमो की धज्जिया उड़ाते दिखे वही जब अस्पताल में एंटिरेवीज इंजेक्शन के बारे में पूछा गया तो बताया जाता है कि स्टॉक खत्म हो चुका है बिल्कुल ऐसे हालातों में अगर देखा जाये तो क्या स्वास्त महकमा जिस तरीके से दावे करता है क्या वो सही जगा पे है क्या भीहार सरकार के द्वारा जो दावे और वादे की जाते हैं शर्मीला वो कही न कही इस पर मजात साबित हो रहा है बिल्कुल निर्बै जिस तरह से स्वास्त विभाग और सरकार स्वास्त को लेकर लगाता दावे करती हैं, वो दावे यहाँ फेल साबित हो रहे हैं, क्योंकि जब हमारी टीम यानि डी टीवी भारत की टीम ने दौरा किया तो अस्पताल का जो नजारा था वो कुछ और ही था रुट खिख करने हैं डॉक्त करने हैं डॉक्तर साम मिले अभी तक आपसे मआरा हैं डॉक्तर साम मैं आपसे मbewिएघी दोक्टर साम में एपसे क्या बळागए आपको प्रशासन की लापरवाही के कारण आवास योजना में बड़ी गरबड़ी देखने को मिली मिली जानकारी की अनुसार मामला सी मरिया प्रखन के वन्हे पंचाय सेत हर्शनादपूर गाउं का है यहां मुद्दे ना उठाय जाने के बाद आवास बनाय जा रहा है और यहां मुर्दे है जो धरधर पैसे उठा रहे हैं दर्शल हरसनपूर गाउं के मृतक सुन्दर राम के मौत 2014 में हो गई थी लेकिन 2016 सत्रे में उन्हें पीम आवास लभार्थी बना दिया गया इदर जमसेथपूर के बिस्टूपूर थानकशेतर में बैंक रुपए निकालने जा रही महिला से बाइक सवार्यों को ने छिंताई की वहें इस घटना को अंजराम देने के बाद बाइक सवार्यों अक तेजी से फरार हो गया बताया जो रहा है कि पीरत महिला प्राइविट स्कूल में सिक्षिका की रुप में कारिक करती है सिक्षिका ने बिस्टूपूर थाने में लेकर शिकायत देकर बाइक सवार्यों को खिलाफ मामला दर्ज करवाया फिलाल पुलिस पूरे मामले की जाच में जुट गई है तो बिलकुल आप देख सकते हैं किस तरीके से यहां इस्तिती ऐसे बिगड़ती जा रही है जहां जमसेट पूर में बाइक सवार अपराधियों ने छिंताई की घट्टा को अंजाम दिया है तो फिलाल खबरों में इतना ही हमें दीजी इजाज़त और आप देखते रहें तमाम बड़ी खबरों के लिए डी टीवी भारत